नमस्कार बच्चों, मैं vikram singh। तो बच्चों इस बात पे ध्यान दो कि अब पढ़ाई का एक स्तर आगे बढ़ गया है, एक LEVEL चढ़ गए हैं। आप में से कई बच्चे ऐसे हैं जो बस सिर्फ सोच रहे हैं कि भाई पढ़ना है, पढ़ना है, कुछ करना है, कुछ अच्छा करना है, कुछ बड़ा करना है। ये चीज उस समय नहीं आती जब हम सुबह उठना होता है, दोपहर को जब हम खाली रहते हैं, शाम होते ही दिल में फिर वो दर्द शुरू हो जाता है कि मैंने आज सुबह बर्बाद कर दिया, शाम बर-, दोपहर बर्बाद कर दिया। शाम को थोड़ी तकलीफ, उस समय फिर मन में आता है कि कहां से शुरुआत करूं, क्या पढ़ूं। रात होते होते फिर एक बात मन में आता है कि कल की सुबह जल्दी उठूंगा और एक नई शुरुआत करूंगा। ये कल कभी नहीं आते हैं। ऐसा होता है क्या आपके साथ? अगर ऐसा हो रहा है तो शुरुआत के लिए वक्त आने का इंतजार मत करो। जो वक्त आपके हाथ में है, जो समय आपके हाथ में है, उसे सही तरह से करो। यानी आज, अभी, अभी से शुरुआत करने होंगे। और अब सवाल यह है कि कैसे करने होंगे। बच्चों इस बात का ध्यान रखो, पढ़ाई में क्या चाहिए, तरक्की करने के लिए क्या चाहिए? एक अच्छी पढ़ाई, एक अच्छा शिक्षक, एक अच्छा syllabus की जानकारी, किस तरह के प्रश्न आते हैं एग्जाम में उनकी जानकारी, टेस्ट दिला करके अपने आप को परखना और सही नोट्स की जरूरत है। आपको सही नोट्स कैसे बने मिलेगा, कैसे आप बनाएंगे, अच्छा नोट्स कैसे बनाएंगे जिनको थोड़ा सा पढ़ने के बाद हम उसे और भी बेहतर कर सकें और भी एनहेंस कर सकें, उसकी क्वालिटी बढ़ा सकें। जब भी उसे पढ़े तो आप में वो सारी बातें याद आ जाए कि जो आपने पढ़ा है या शिक्षक ने आपको पढ़ाए हैं। और फिर जब कोई प्रश्न आए तो उस प्रश्न का जवाब दे सके जो पूछा गया है। ये नहीं कि जो याद करके गए हैं उसी का आंसर करेंगे। हम ऐसे भी प्रश्नों का जवाब दे सकें जो हमने कभी सुना नहीं था, लेकिन आज प्रश्न आया, बस उसको आज बनाना है, सॉल्व करना है, हल करना है। ये क्वालिटी डेवलप होना चाहिए, तभी हम कह सकते हैं ना कि हम जेई में सेलेक्ट हो पाएंगे, मेडिकल में सेलेक्ट हो पाएंगे, NEET में सेलेक्ट हो पाएंगे? तो बच्चों इस बात को ध्यान रखो कि आप क्या सचमुच में ऐसी तैयारी कर रहे हो जो आप चाहते हो? क्या आप किसी चीज का इंतजार कर रहे हो? बेटा रोज समय गुजरते जाता है, इंतजार कभी खत्म नहीं होती है। इंतजार कल का, इंतजार फिर कल का, आज कुछ नया सोच लेंगे, वक्त गुजरते जाएगा और वो इंतजार कभी खत्म नहीं होगा। बच्चों मैं यही कहना चाहता हूं कि आप ऐसी शिक्षा, ऐसा ज्ञान जिसके बेस पर आपकी जिंदगी में तरक्की हो, वही चाहते हो ना, अच्छा मार्गदर्शन चाहते हो ना, अच्छा शिक्षक चाहते हो, अच्छा कोच चाहते हो, अच्छा कोच के साथ साथ अच्छा बैच और अच्छा एजुकेशन सिस्टम चाहिए, यानी एक अच्छा क्लास चाहिए। तो मैं आपको देता हूं ऑनलाइन क्लास बहुत अच्छे से। आपको पता होना चाहिए कि अब तक बहुत सारी पढ़ाई हो चुका है, अब आगे बढ़ने में आपको तकलीफ ना हो, इस बात का ध्यान रखना होगा। बच्चों इस बात का भी ध्यान रखें कि जब हम कोई क्लास लेते हैं तो बच्चों को हम बेस से पढ़ाते हैं। कई बच्चों को एक प्रॉब्लम होती है कि सर मैं कोई टॉपिक पढ़ता हूं खोल के बुक में से तो आधा अधूरा समझ में आता है या फिर पूरा ही नहीं आता है। शुरुआत ही मुझे ऐसा लगता है कि ना समझ में आ रहा है, मैं आगे बढ़ते जाऊंगा तो कुछ समझ में नहीं आएगा, मैं वहीं से छोड़ देता हूं। तो बच्चों हम अपनी क्लासेस इस तरह लेते हैं कि बच्चे का बेस कवर कर दें। हर एक चैप्टर में उसकी अपनी बेस होता है, उस बेस से स्टार्ट करते हुए आगे पुश करते हैं और उनको एडवांस तक पहुंचाते जाते हैं। और बच्चा जब एडवांस तक पहुंचता है तब उनकी कॉन्फिडेंस इतनी हाई हो जाता है कि वो सचमुच में कैसा भी प्रश्न आए वो बना सकता है और सही बनाता है। बच्चों एक सूचना दे रहा हूं मैं आपको कि हम जेई और NEET का आरंभ बैच, जिसके बारे में आपने सुना होगा, उसके एडमिशन कुछ समय बाद हम बंद कर देंगे। अब क्यों बंद कर देंगे? क्या एडमिशन और नहीं लेना है? नहीं बेटा, ऐसा नहीं है। आप जानते होंगे कि हर एक बैच में हजारों स्टूडेंट जुड़े हुए हैं और बहुत अच्छे से पढ़ाई कर रहे हैं। और आप ये भी जानते होंगे कि उसमें बैकलॉग क्लासेस होते हैं महीने के अंत में, यानी कि 25 से 30 तारीख तक।
उस महीने जो भी पढ़ाया गया है उन सारी चीजों की एक बैकलॉग सीरीज चलती है, यानी उस चीजों का रिवीजन करा जाता है, जिससे क्या होता है कि हमारी जो पढ़ाई है वो एक स्प्रिंग की तरह आगे बढ़ती जाती है। मतलब हम आगे बढ़ रहे हैं लेकिन पीछे भूले नहीं, उसे थोड़ा रिवाइजन कर देते हैं बैकलॉग सीरीज लगाते हुए, यानी जो बच्चा छूट जाता है उनको भी कवर कराते हुए हम आगे बढ़ जाते हैं। लेकिन बच्चों, अगर आप इसी तरह से सोचते रहोगे कि हम अभी एडमिशन नहीं लेंगे, थोड़े दिनों बाद लेते हैं, थोड़े दिनों बाद ले लेते हैं, थोड़े दिनों बाद ले लेते हैं, तो ऐसे में क्या होगा कि आपका पढ़ाई छूटते जाएगा, छूटते जाएगा, और आप जब आंख आप जागोगे, जब आप जाग जाओगे, आप सोचोगे कि नहीं अब मुझे ले लेना चाहिए, तो लेट ना हो जाए। फिर उस समय आप परेशानी में आ जाते हो, आप हमें फिर परेशान करते हो, आप खुद ही परेशान होते हो, सर इतने जल्दी कोर्स पूरा हो जाएगा क्या, मैं इतने जल्दी आप NEET निकाल सकूंगा क्या, जेई निकाल सकूंगा क्या, इस तरह के क्वेश्चन आपके दिमाग में आते हैं। तो बच्चों एक बात ध्यान रखो, समय है, अब एडमिशन ले लो। अगर अभी एडमिशन लोगे तो सारी पढ़ाई होगी, बेस भी होगा आपका, सारी चीजें कवर होगी, फिर एडवांस भी होगा, फिर क्वेश्चन सॉल्यूशन भी होगा, फिर प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस भी होंगे, आप नोट्स भी बना पाओगे, नोट्स का रिवीजन भी कर पाओगे। तो इसीलिए कह रहे हैं अभी बढ़िया मौका है आपके लिए। आरंभ और आरंभ 2.0 दो बैच हमने दिए थे, इसमें हजारों स्टूडेंट आए और वो बहुत अच्छे से पढ़ाई कर रहे हैं और उसमें एडमिशन आया हुआ है। अभी अभी बैच आगे बढ़ेगा और एक नया एडमिशन हमारा जो है एक फ्लैट ऑफर के साथ है, यानी कि 50% ऑफ के साथ आपको ये कोर्स मिल जाएगा। इससे ज्यादा डिस्काउंट आज तक नहीं दिया गया है, इस बात का ध्यान रखना। आपको अच्छे टीचर के साथ पढ़ाई मिलेगी। लेकिन एक बात है कि मैंने यहां पे कहा कि इससे अच्छा डिस्काउंट कभी नहीं मिलेगा, क्योंकि देखिए बेटा, होता यह है कि मैंने पूरे टीम से बात किया, मैंने पूरे सिस्टम से बात किया, मैंने सबसे एक डिस्कशन किया कि हम क्या अभी बच्चों को एक बार जो बच्चा छूट गए हैं उनका एडमिशन ले सकते हैं, कुछ फीस को डाउन करके, कुछ ऑफर दे करके। तो हमने यहां पर रखा मानसून ऑफर। यह मानसून ऑफर 16 से 20 तारीख तक का है, 16 से 20 तारीख तक है, 16 से 20 जुलाई तक है। यहां पर फ्लैट 50% ऑफ मिल रहा है NEET, जेई और NEET में। NEET जो कि 11,999 का कोर्स है वो आपको मिल जाएगा 5,999 में। इससे कम आज तक कभी नहीं था और ना कभी रहेगा। और आपको मैंने बताया ना, 20 तारीख के बाद इसका एडमिशन ही बंद कर देंगे हम, ताकि हम यहां पर बच्चों को पढ़ाएं तो पूरे दिल लगा के पढ़ा रहे हैं जो बच्चे आए हुए हैं उनको। और चूंकि लाइव क्लास है बेटा, लाइव क्लास में हम हमेशा एडमिशन लेते रहेंगे, तो बच्चे ये परेशान करते हैं कि सर हमारा बैकलॉग लग गया, हम कैसे करें। याद रखो ऐसी नौबत नहीं आएगी अगर अब तक एडमिशन लोगे। ये 20 तारीख से पहले तक एडमिशन ले लो। इसी तरह से मैं जेई की बात कर रहा हूं, जेई का जो है 9,999 का है, जो 4,999 में अभी अवेलेबल है। बच्चों एडमिशन लेने के लिए मैंने नीचे Google form दिया है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, उनको जाकर के भरो और अपनी एडमिशन करा सकते हैं। हमारा टीम आपको कांटेक्ट करेगा और आप वहां से एडमिशन लेना है कैसे वो पूरी जवाब जानकारी दे देंगे। अगर आप फॉर्म नहीं भरते हैं तो दूसरा तरीका है, आपको नंबर है 01247158250 पर हमें कॉल कर सकते हैं। बच्चों इस बात का ध्यान रखो, पढ़ाई अभी करिए, अभी करना होगा, अभी से शुरुआत करना होगा। अगर लेट करोगे तो कुछ अच्छा नहीं हो सकता है। मैंने आपको बता दूं कि ये बैच जो है, आरंभ बैच जो है, वो सबसे बेहतरीन बैच है जेई और NEET वाले बच्चों के लिए। बस एक ही बात है, बेहतरीन पढ़ाई, बेहतरीन शिक्षक, बेहतरीन नोट्स और प्रीवियस ईयर क्वेश्चन के सॉल्यूशन की प्रैक्टिस के साथ साथ आप में बढ़िया क्वालिटी डेवलप हो जाएगा। तो आपको समझ में आ गया होगा कि ये बैच आपको लेना चाहिए और आपको आगे बढ़ना चाहिए। अब समय नहीं है बच्चों सोचने का, जो कि मैं यहां पर सारे सब्जेक्ट के साथ आपको मिल रहा है। जेई 4999, कौन कराता है भाई 4999 में पूरा कोर्स? जो ऑफलाइन में करोगे उससे कई गुना बेहतर आपको मिलने वाला है। यहां भी, भी इसमें देखिएगा जो 5999 में मिल रहा है, इससे कम कीमत में कभी भी पॉसिबल नहीं है। तो बच्चों आप में से कई बच्चों ने मुझे मैसेज किया था, Google form में मैसेज किया था, अलग-अलग तरह से मैसेज किए थे कि सर फीस थोड़ा कम करा दीजिए। तो मैं आपके लिए ये आखिरी चांस लेके आया हूं। फीस कम कर दिया गया है आपके लिए, 50% ऑफ कर दिया गया। 50% ऑफ सीधा सा मतलब समझ सकते हो यार, जो 12,000 का कोर्स है वो जस्ट आधे में मिल रहा है। इसी तरह से चार पांच हजार का कोर्स जो है जस्ट आधे में मिल रहे हैं। बड़ी आपकी तैयारी बेटा, एक बात और बोलूं, ये एक ऐसी चीज है, ये ऐसा एग्जाम है जो आपकी जिंदगी बदल देगा, आपकी सोच बदल देगा, आपका भविष्य बदल देगा। और कैसा बदलेगा? अच्छे की तरफ बदलेगा, गलत की तरफ नहीं बदलेगा। तो बस आज ये फॉर्म भरिए और एडमिशन लीजिए। बस इतना ही। धन्यवाद, thank you.